का हेलो प्लिग्र एल्ला रोहित राब देख रेयार के सौनी आज हम फोर फोल्ट बैट्री का बैट्री चार्ज बनाने वाले हैं यह बहें व्यरी का बैट्री चार्ज बनाने होगा चलिए हम इसका component देहिते हैं कॉन- कॉनिसा component यह हो एच होगा इस्टाइपोइंट और यह पॉइंट एसी पॉइंट अब हमें एक से एक पास्टीटर लेना हो कि जिसका के हैं डीड अपह और जाले चैथ में अब का is Mr 002 का यह है फॉस्ट्य प्लेटीब पॉइंट यह है है कैसिटर का पॉजिटीव और डाइओट का पॉजिटीव एक साथ जोड दना है मैं कि कर लेता है देखे मैंने से सोल्डर कर लिया अब हमें एक कैपस्टीटर लेना होगा पीएफ कैपस्टीटर लेना होगा जिसका मान है 105 जे 400 गोल्ट देखें अब यह नॉन पॉलार कैपस्टीटर है आप इसमें किदर से भी लगा देखते हैं अब हमें 470 के का रेजिश्चिंस लेना होगा और इसके पैरलल हमें कनेक्ट कर देना है जैसे मैं कनेक्ट कर रहा हुए अभी इसे हम सोल्डर कर ले जाए देखें मैंने से सोल्डर जा दिया और डायोड का जो एसी लाइन पॉइंट था अजय दिया दो जो डायोड का जो एसी लाइन पॉइंट है हमें एक पॉइंट ब्लॉद दैना है के अपासिटर से जी अच्छिंस दोडिय को डायोड को एसी लाइन पॉइंट ऑ के पीसरे और पैसमें जोड़ देना है कि यह मैं इसे जोग देदा हुआ कि अजिए मैं जोग दिया और कापिसिटर का एक पॉइंट हो गया अजिए पॉइंट और का यह एक पॉइंट है यह एक पॉइंट जिए एक पॉइंट तूफ रहो हो दो अजिस जो कि अ झाल झाल के लीडी लेना है इस एलीडी को मैंने एक राजिशन से कनेक्ट किया जिसका भैलू है 470 के अब हमें डायोट का पॉजिटिव और डायोट का नेगेटिव में जोड देना है आप किस तरह से भी जोड सकते हैं कोई इसमें फरक ने पड़ता है लिए मैं ऐसे जोड देता हूं कि मैंने से कनेक्ट कर दिया है मैं एक 5 बोल्ट जेनर डायोट लेना है और डायोट का दो पॉजिटिव है और यह जो डायोट में यह जो नेगेटिव जैसे दिख रहा है यह पॉजिटिव हो गया और जो बाकिये पॉर्शन है वो हमारा नेगेटिव हो गया तो यह डायोट का नेगेटिव है तो हमें नेगेटिव साथ जोड देना है लिए मैं जोड देता हूं और जो डायोट का जो ब्लैक कलर का साइन दिख रहा है वो पॉजिटिव है और उसे डायोट का पॉजिटिव हमें मुल्टिमीटर का बीजी पर सेट करना देखिए ती पर मैंने सेट किया अब दोनों प्रोब को हमें सर्कित के पॉजिटिव और नेगेटिव में अज़कर के देखना कि कितना वोल्ट आ रहा है मैं टच करके दिखाता हूं आपको ये पॉजिटिव ये नेगेटिव देखिए 4.8 वोल्ट के लगवर में आ रहा है तो हमारे सर्कित कंप्लीट हो गया